नमस्कार सभी वृषभ राशि के दोस्तों, आज मैं आपको ये जानकारी दूंगा और बड़ी महत्वपूर्ण जानकारी है। और वो जानकारी है कि अगर आप वृषभ राशि के हैं तो आपकी मूलभूत विशेषताएं क्या हैं। अब आप अपने बारे में तो जानते ही हैं, पर मैं आपके बारे में नहीं जानता अगर आप वृष राशि के हैं, पर मैं ज्योतिष विद्या के माध्यम से आपको बता सकता हूं कि आप कैसे हैं। और ये अगर आपने सुन ली मेरी वीडियो पूरी एंड तक, तो आप अगर किसी से मित्रता करोगे तो आप भी ये देख सकते हो कि अगर ये वृष राशि का है तो इसका नेचर ऐसा हो सकता है, ये मेरे लिए सपोर्टिव रहेगा या नहीं रहेगा, या ये मैदान छोड़ के भाग जाएगा, मेरे को धोखा दे देगा। तो आज मैं यही आपको बताऊंगा कि अगर आप वृष राशि के हो, जैसे मैंने प्रीवियस वीडियो में मेष राशि का बताया था, इसमें वृष के बारे में चर्चा करूंगा, आपकी प्रमुख विशेषताएं बताऊंगा। मैं आपको ये बताऊंगा साथ में कि स्वास्थ्य रोग, और मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आपको क्या सावधानी बरतनी है, और मैं साथ में कुछ ये भी बताऊंगा कि आपके लिए भाग्यशाली वर्ष कौन सा हो सकता है। दोस्तों वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट है, पूरा सुनना। आपके सामने यहाँ डिस्प्ले में लगा हुआ एक आप देख सकते हैं। अगर आप february 2024 में मेरी इस वीडियो को देख रहे हैं तो मुंबई शहर में आप मुझसे मिल सकते हैं। शुरुआत करते हैं। अगर आप कुंडली बनवाना दिखवाना चाहते हैं तो भी संपर्क कर सकते हैं। अगर आप हमने आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो हमारे फेसबुक को, यूट्यूब को, इंस्टाग्राम को ज़रूर फॉलो करें ताकि तुरंत और जल्दी सारे नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। वृषभ राशि, स्वामी ग्रह शुक्र। शुक्र प्रेम प्रसंग के कारक हैं, इंटेलिजेंट प्लेनेट है, दैत्य गुरु इसलिए उनको कहा जाता है। और ये बहुत समझदार ग्रह हैं, बहुत इंटेलिजेंट ग्रह हैं। इनके बगैर आगे की जनरेशन नहीं बढ़ सकती, इसलिए शुक्र को स्थान बहुत महत्वपूर्ण दिया गया है ज्योतिष शास्त्र में। अगर मैं आपकी प्रमुख विशेषता की बात करूं तो मैं ये कहना चाहूँगा कि आप दृढ़ निश्चयी हैं। अगर आपने किसी चीज़ को ठान लिया कि ये करना है तो करोगे। और सबसे अच्छी चीज़ मुझे आपकी ये लगती है कि आप स्थिर प्रकृति के हो। आप जिसके साथ हो उसके साथ हो, आप ज़्यादा डिप्लोमेटिक नहीं हो। आपको स्थिरता के साथ काम करना पसंद है, ये आपकी सबसे अच्छी विशेषता है। इसके अलावा आप धैर्यवान भी हो, आप परिश्रमी भी हो, आप धर्म गुरु भी हो, आप उच्च अभिलाषी भी हो, आप साहसी भी हो, और आपको आप सांसारिक कार्यक्रम यानी कि ये जो कार्य होते हैं संसार में रहते हुए, इनमें आसक्त हो और कुछ आपके अंदर स्वार्थ की प्रकृति भी है। वृष राशि वालों जातकों में थोड़ी ज़्यादा देखने को मिलती है, क्योंकि शुक्र ग्लैमर इंडस्ट्री का कारक है, सौंदर्य प्रसारण का कारक है, तो स्वार्थ से भी आपको जोड़ता है, तो स्वार्थी नेचर आपकी यहाँ पर देखने को मिलेगी। सहनशील प्रकृति आपकी जो है ये वाकई बहुत काबिले तारीफ है, क्योंकि आप चीज़ों को सहन करना जानते हैं, कि मैनेज करना जानते हैं, ये एक पॉजिटिव साइन है आपका। और आप सामने वाले व्यक्ति को क्षमा कर देते हो, वो प्रकृति एक आपकी है। आप आत्मविश्वासी तो हो ही, और आपको संगीत का, सौंदर्य का, सौंदर्य प्रसारण का, ब्यूटी का वेल अप टू डेट रहना बहुत पसंद है। आपका एक नेचर है कि आप जिसके साथ होते हो दिल से होते हो, पर लोग आपके साथ में दिमाग से जुड़ते हैं। ऐसा वृषभ राशि के जातकों के साथ में एक व्यवहार देखने को मिलता है। ये मैंने आपसे आपकी प्रमुख विशेषताओं के बारे में बात करी। और आप व्यवहार के कुशल भी हो, आप विपरीत परिस्थितियों में अपना काम निकालने में बहुत माहिर हो, कुशल हो। आपको भूमि का, आवास का, सवारी का, मकान का, सुख साधनों का, ऐसी चीज़ों से आप युक्त रहोगे अपने जीवन में वृषभ राशि वालों। नहीं हो तो हो सकता है अभी किसी और ग्रह का प्रभाव हो, हो सकता है आपकी वृष राशि के स्वामी जो शुक्र ग्रह हैं वो किसी पाप प्रभाव में हो, उसको कोई बुरा ग्रह देख रहा हो, बट आपकी सोच में ये रहेगा कि आपको गाड़ी लेनी है जल्दी से, आपको मकान लेना है, और आपको लेना है तो बड़ा लेना है, अच्छा लेना है, यह आपकी सोच में रहेगा। आप में एक सबसे बड़ा गुण जो जल्दी से लोगों में देखना नहीं होता, वो होता है सहनशीलता। और एक और सबसे बड़ा आपके अंदर गुण है, वो ये है कि आप सबसे पहले आप, बाद में दूसरे। अब पहले आपसे मतलब है कि आपको खाने का शौक रहेगा, व्यंजन तरह तरह के आपको बहुत पसंद रहेंगे, और आपको घर का आराम बड़ा पसंद है। आपको ऐसा रहेगा कि अगर आज छुट्टी है तो घर पे ही रहना है, घर से बाहर नहीं निकलना, ऐसा एक व्यवहार आपकी कुंडली में देखने को मिलेगा। यदि आपका शुक्र, क्योंकि आपकी राशि का स्वामी है, वो बुध के साथ बैठा हो, या फिर शनि और गुरु जो ग्रह होते हैं इनके प्रभाव में हो आपका शुक्र, तो ऐसा जो जातक होता है ना, वो पारिवारिक उलझनों में रहता है। मैंने तो बहुत देखा है कुंडली में, और वृषभ राशि के लिए तो विशेष है। और वैसे भी आपको बता देता हूँ, अगर आपके बुध शुक्र इकट्ठे बैठे हैं या आपके शुक्र गुरु और शनि इकट्ठे बैठे हैं, आप कुंडली खोल के देख लेना, तो आप पारिवारिक उलझनों में ही उलझे रहोगे और आपकी एक प्रकृति हो जाएगी हठी स्वभाव। आप हट लगा लोगे कि मैं ऐसा है तो ऐसा है। इसके अलावा जैसा मैंने बताया, लोभ, स्वार्थ ये आपके अंदर रहेगा और थोड़ा सा संकुचित आपकी वृत्ति रहेगी। बहुत ज़्यादा घुल मिल करके स्पष्टता के साथ बोलना पसंद नहीं करोगे। दोस्तों, अगर आपकी मैं रोग की बात करूं स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से, क्योंकि यही सबसे ज़्यादा व्यक्ति को कमज़ोर करता है, उसके शरीर को कमज़ोर करता है। एक चीज़ अच्छी है कि आप छोटी-छोटी पीड़ा की परवाह नहीं करोगे। बहुत से लोग ऐसे होते हैं ना, बुखार को तो हम कुछ समझते ही नहीं, जुकाम बुखार खांसी क्या है, कुछ नहीं है, हो गए हो गए अपना, फिर भी काम कर रहे हैं। बहुत से ऐसे होते हैं बेड पकड़ लेते हैं, अरे मेरे को जुकाम गला हो रहा है, मैं तो रेस्ट करूँगा। तो आपकी ये विशेषता है कि आप छोटी-छोटी पीड़ा को तो पीड़ा समझोगे ही नहीं। इसके अलावा कई बार अत्यधिक व्यस्तता के कारण गिरते स्वास्थ्य की अपेक्षा भी आप कर देते हो। जैसा मैंने आपको बोला, हटी स्वभाव है, आप आप ज़्यादा परवाह नहीं करोगे, आप काम में उलझे हुए हो, आपका शरीर अलाउ नहीं कर रहा, फिर भी कर रहे हो, बट आप महत्वाकांक्षी हो, उच्च अभिलाषी हो, हटी स्वभाव के हो, कोई बात नहीं, हो रहा है हो रहे तो। तो ये एक आपका यहाँ पर है कि भाई आपको इस चीज़ का थोड़ा सा ध्यान रखना चाहिए। अगर मैं सामान्य रूप से बात करूं कि आपको क्या प्रॉब्लम आ सकती है, तो आपको चेहरे से रिलेटेड विकार, उदर संबंधी रोग, इसके अलावा आपको गले का और आँखों का रोग, और इसके अलावा आपको जो मादक और उत्तेजक वस्तुएं होती हैं इनका सेवन करने से परहेज करनी चाहिए, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। अगर और मैं इसको ब्रॉडली समझाऊं आपको कि भविष्य में किन बीमारियों का आपको ध्यान रखना है, तो एक तो आपको सर दर्द का रिस्क रहेगा, आपको टॉन्सिल्स की परेशानियां, पायरिया हो जाना, रक्तचाप होना, पथरी का रोग, हृदय की जलन और गुप्त रोग, इससे संबंधित भय रहता है। अब ये रोग तब होते हैं जब इस और ऐसे ही रोग देने वाले और ग्रह आपके शुक्र के संपर्क में आएंगे। तो इसलिए मैं आपको सलाह देना चाहता हूं कि आपको भोजन संतुलित लेना चाहिए, क्योंकि वृष राशि वाले भोजन थोड़ा ज़्यादा लेना पसंद करते हैं, एक्सेस में शौकीन होते हैं मीठे के। नियमित व्यायाम करना चाहिए, आराम करना चाहिए, ये मैं आपसे कहूँगा विशेष रूप से। और एजुकेशन के दृष्टिकोण से आपके लिए कॉमर्स की इंजीनियरिंग, ग्लैमर इंडस्ट्री, हॉस्पिटैलिटी, ऐसे यानी कि प्रोफेशनल जो शाखाएं होती हैं विद्या, वो आप ग्रहण कर सकते हो, ये मैं आपसे कहना चाहता हूँ। अगर आप हम बात करें कि आपके लिए कौन सा ईयर भाग्यशाली रूप में रहेगा, तो आपके लिए 42 वर्ष की आयु, आपके लिए 47 वर्ष की आयु, आपके लिए बावन वर्ष की आयु, आपके लिए 25 वर्ष, 27 वर्ष, ये आयु आपके लिए अच्छी रहेगी। दोस्तों, अगर आप भी अपनी कुंडली बनवाना दिखवाना चाहते हैं तो संपर्क कर सकते हैं। नमस्कार।